हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ aloo gosht की recipe, जिसे आज हम बनाएंगे एकदम ऑथेंटिक तरीके से बावर्चिया स्टाइल। बहुत तरीके से आपने aloo gosht बनाकर ट्राई किया होगा, एक बार आप इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फैमिली फ्रेंड में इसे शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो ऑथेंटिक तरीके से aloo gosht बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा के जी मटन लिया है। मटन यहाँ पे मैं आधा के जी ले रही हूँ, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने पीसेस ना थोड़ा बड़ा ही रखा है और अच्छे से वॉश कर लिया है मैंने मटन को। अब ले लेंगे एक प्रेशर कुकर और इसमें हम मटन को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं आधा के जी इस्तेमाल कर रही हूँ और थोड़ा सा मैंने फ़ैट के साथ में लिया है। अब इसमें एक चम्मच हम सौंफ ऐड कर देंगे, एक चम्मच हम धनिया ऐड कर देंगे, साबुत धनिया, और एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर देंगे, छोटा दालचीनी का टुकड़ा। और अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लेंगे, साथ में हम ऐड कर लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ आधा चम्मच मैं अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दूँगी और पानी इसमें डाल देंगे हम आधा ग्लास और अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पे हम यखनी तैयार कर लेंगे पहले। तो यहाँ पे मैंने धनिया सौंफ को ऐसे ही डाल दिया है, आप चाहे तो पोटली बना करके भी डाल सकते हैं। लीड बंद कर देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में तीन से चार विसिल लगा लेंगे। उसके बाद इसका सारा प्रेशर निकल जाएगा, उसके बाद इसे चेक कर लेंगे। तो चलिए इसे गैस पे रख देते हैं और नेक्स्ट स्टेप में हम ले लेंगे दही। तो मैंने यहाँ पे आधा कप दही लिया है। दही जो है वो ज़्यादा खट्टा नहीं है, नॉर्मल दही है। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच धनिया का पाउडर, एक चम्मच ऐड कर लेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च और साथ में ऐड कर लेंगे भुना हुआ जीरा का पाउडर आधा चम्मच। आधा चम्मच इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे और आधा चम्मच इसमें हल्दी का पाउडर ऐड कर लेंगे। साथ में ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक बड़ा चम्मच, जो नॉर्मल खाने के चम्मच होते हैं ना उसी चम्मच से हम यहाँ पे सभी मसालों को ले रहे हैं। अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर देंगे। दही और मसालों को हमें फेंट लेना है, इससे हमारी दही जो है वो ना सेफ हो जाती है। सब्जी में डालने के बाद दही जो है ना वो फटती नहीं है। तो यहाँ पे मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने और ये रेडी है, इसे रख देते हैं साइड पे। और अब ले लेंगे हम कोई भी कढ़ाई या फिर पतीला, इसमें हम डालेंगे ऑयल। तो यहाँ पे लगभग मैंने एक तिहाई कप जितना सरसों का ऑयल लिया है। सरसों का ऑयल से बहुत अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आता है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप यहाँ पे सरसों का ऑयल इस्तेमाल कीजिएगा। अब यहाँ पे हम प्याज ऐड कर लेंगे। ऑयल को हमें अच्छे से गर्म करना है क्योंकि सरसों का ऑयल में स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है ना, तो ऑयल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। फिर इसमें हम प्याज ऐड कर लेंगे। प्याज मैंने यहाँ पे लिया है दो मीडियम साइज़ के प्याज को स्लाइसेस में काट करके ले लिया है। प्याज को हमें अच्छे से भूनना है, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें प्याज को पका लेना है। तो इसे चलाते रहेंगे और अच्छे से भूनेंगे। प्याज को भूनने में तीन से चार मिनट का समय लगेगा, तो इसे अच्छे से भून ले। तो आप देख सकते हैं प्याज के ऊपर जो है एकदम ब्राउन सा कलर आ गया है। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे जिससे प्याज की कुकिंग जो है ना वो रुक जाएगी और इसका कलर जो है ना वो चेंज नहीं होगा। उसके बाद इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा टमाटर का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मैंने दही लिया है ना, तो दही का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो टमाटर हम यहाँ पे थोड़ा कम ही डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा टमाटर को बारीक काट करके ले लिया है और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और टमाटर को अच्छे से भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और प्याज का कलर भी चेंज नहीं हुआ क्योंकि मैंने इसमें पानी का इस्तेमाल किया था। अब यहाँ पे हम ये दही वाला मसाले वाला पेस्ट जो है वो ऐड कर देंगे, लेकिन हाँ ध्यान रहे ये पेस्ट ऐड करते वक्त गैस का फ्लेम जो है एकदम लो में कर दीजिएगा, जिससे हमारी दही जो है वो फटेगी नहीं। और थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाल दिया और अच्छे से इसे मिला देंगे। कंटिन्यू इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से चलाते रहें, जब तक कि ग्रेवी में मसालों में उबाल नहीं आ जाएगी ना, तब तक इसे हमें अच्छे से चलाते ही रहना है, जिससे हमारी दही जो है ना फटेगी नहीं। और अब इसमें जाएगा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, तो यहाँ पे दो छोटा चम्मच इसमें नमक डाल देते हैं और नमक डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद ढक करके हम मसालों को पकाएंगे, बीच बीच में चेक करेंगे और चेक करते हुए इसे हमें अच्छे से पका लेना है। तो इसे हम कवर कर देते हैं और कवर करके इसे हम छः से सात मिनट के लिए मसालों को अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे मसालों को पकाते हुए लगभग छः से सात मिनट हो गया है। मीडियम फ्लेम पे मैंने मसालों को भुना है और ये देख सकते हैं ऑयल जो है वो मसालों से अलग होने लग गया है। मसाले एकदम दानेदार जो है बनकर तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं। तो मसालों को हमें अच्छे से भूनना है, बीच बीच में इसे हम चेक करते रहेंगे ताकि मसाले जो है ना वो नीचे से लगे नहीं और अच्छे से हमें भून लेना है। और इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक कि मसालों से ऑयल अलग नहीं होने लग जाए, तब तक इसे भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम आलू ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने छः से सात आलू लिए हैं, जिसे मैंने दो टुकड़ों में काट करके लिया है। पीसेस मैंने थोड़ा बड़ा ही रखा है, ज़्यादा छोटा नहीं रखा है मैंने। और आलू डालने के बाद इसे अच्छे से मिला देंगे और मसालों के साथ में ही थोड़ा सा हम इसे भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो एक तिहाई कप जितना हम इसमें पानी डाल देंगे और पानी डाल करके अच्छे से मिलाकर उसके बाद इसे हम ढक करके पकाएंगे, जिससे हमारी आलू जो है वो अच्छे से पक जाए। तो थोड़ा सा पानी मैंने और डाल दिया है। फिर हम इसे ढक देते हैं और तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में इसे हम पकने देंगे, जिससे हमारी आलू जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, यानी कि गल जाए। तो यहाँ पे लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं इसे मीडियम फ्लेम पे पकते हुए। इसे अच्छे से हम भून लेंगे। आलू को यहाँ पे अच्छे से हमें पकाना है। तो मसालों के साथ में ये आलू पकेंगे ना तो ये आलू का टेस्ट जो है ना वो बहुत ही अच्छा आएगा। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा इस्तेमाल किया था, जिससे हमारी आलू भी अच्छे से फ्राई हो सके मसालों के साथ में ही। अब यहाँ पे हम मटन ऐड कर लेंगे, जिसे मैंने तीन से चार विसल लगा लिया था। ये काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, तो इसे अब हम डाल देंगे और इसे हम आलू मसालों के साथ में ही अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें यखनी ऐड करेंगे। तो इसे हमें तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। जितना अच्छे से हम भुनाई करेंगे यहाँ पे हमारी आलू गोश्त जो है ना उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो मैंने यहाँ पे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। उसके बाद हम इसमें यखनी को ऐड कर देंगे। तो यखनी हम छान करके ऐड करेंगे क्योंकि इसमें मैंने साबुत मसालों का इस्तेमाल किया था, तो इसे हमें स्टेन कर लेना है। अगर आप साबुत मसाले की पोटली बना करके यखनी में डाल रहे हो तो आपको यखनी को छानने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इसे ऐसे ही डाल दिया था, तो मैं यहाँ पे छान करके डाल रही हूँ और इसे हम रख देंगे, इसका यूज़ हम नहीं करेंगे क्योंकि इसका टेस्ट और फ्लेवर जो है ना वो यखनी में आ चुका है साबुत खड़े मसालों का। तो अच्छे से यहाँ पे मिला देंगे यखनी डालने के बाद और अब इसे हम तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लेंगे। तो अब इसे ढक देते हैं और तीन से चार मिनट के लिए वापस से इसे कुक कर लेंगे।
तो यहाँ पे आलू गोश्त को पकते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। मीडियम फ्लेम पे मैंने इसे छोड़ा था और ये देख सकते हैं सुपर टेस्टी हमारी आलू गोश्त जो है बनकर तैयार हुआ है। ग्रेवी देखिए कितना परफेक्ट है। इतना ही हम यहाँ पे ग्रेवी रख रहे हैं। अगर आपको थोड़ा पानी डालना हो इसमें तो डाल सकते हैं, अपने हिसाब से यहाँ पे ग्रेवी जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे चेक करके दिखाती हूँ कि हमारे आलू जो है कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए आलू भी काफ़ी अच्छे से कुक हो गया है, आलू गल गया है यहाँ पे अच्छे से। यहाँ पे हमारी जो है आलू गोश्त जो है वो बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही टेस्टी बनती है ये। एक बार आप इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लास्ट में हम इसमें बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया और हरी मिर्च ऐड कर देंगे। बीच से चीरा लगा करके, इससे फ्रेशनेस अच्छा आएगा हरी मिर्च की वजह से। तो लास्ट में आप यहाँ पे हरी मिर्च ज़रूर ऐड कर लीजिएगा और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से हमारी आलू गोश्त जो है वो बनकर तैयार हो गई है, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट और फ्लेवर के साथ में। ग्रेवी देखिए कितना परफेक्ट बना, एकदम दानेदार बनकर तैयार हुआ है। और ग्रेवी वगैरह जो है ना वो अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको पतली ग्रेवी पसंद है तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी आप डाल सकते हैं। तो ये हमारी आलू गोश्त तैयार है। गैस को हम बंद कर लेंगे, उसके बाद इसे सर्व कर लेंगे। तो इसे आप रोटी, पराठे, नान, कुलचे किसी के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट और फ्लेवर के साथ में बनकर तैयार होती है ये आलू गोश्त। दोनों का कॉम्बिनेशन ही बहुत ही ज़बरदस्त है। ऑथेंटिक रेसिपी है तो आप इसे घर पे ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। मेरे तरीके से आपको और आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगी। और रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye, take care.